कोई भी oppo का स्मार्टफोन है और आप पासवर्ड लॉक लगा के भूल जाते हैं, गूगल में जाइए, यहाँ पर देखिए फैक्ट्री रीसेट का आपको कोड मिल जाएगा। इस कोड को क्या करना है आपको यहाँ पर सिंपल तरीके से देखिए, यहाँ पर oppo का स्मार्टफोन है, आपको यहाँ पर इस कोड को डायल करके आपका पासवर्ड लॉक को रिमूव कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड, आज हम लोग बात करेंगे ऑल oppo का पासवर्ड लॉक को आप घर बैठे ही फ्री में कैसे रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोग के पास बहुत सारा कमेंट आया कि सर हम लोग का जो आपका कोड है वो सब कोड वर्क नहीं कर रहा है, तो अगर आपके पास जो कोड है वो वर्क नहीं कर रहा तो आज का वीडियो आपको ज़रूर देखना है। यहाँ पर आपको हम बताएंगे कि गूगल से आपका कोई भी oppo का स्मार्टफोन का आप उसका सीक्रेट कोड कैसे निकाल सकते हैं। चलिए आपको यहाँ पर दिखाएंगे और आपका फैक्ट्री रीसेट का कोड आप गूगल से भी निकाल सकते हैं और आप आपका फ़ोन में डायल करके आपका स्मार्टफोन को अनलॉक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको हम बता दें करना कैसे है। सबसे पहले हैंडसेट को यहाँ पर ऑफ करेंगे और hard reset मोड में लेकर चलेंगे। यहाँ पर देखिए हैंडसेट को पहले ऑफ करना है, उसके बाद hard reset मोड में लेकर चलेंगे। अगर आपका हैंडसेट में wipe data का ऑप्शन मिल रहा है, चलिए पहले यहाँ पर हम लोग hard reset मोड में लेकर चलेंगे। वॉल्यूम डाउन बटन है आपका जो ऑन ऑफ बटन है प्रेस करके रखना है कुछ सेकंड के लिए और यहाँ पर आपको रिकवरी मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर आपका oppo का लोगो मिलेगा, नीचे में एंड्रॉयड का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर नीचे में रिकवरी मोड का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पर जिस जिसको oppo का जो स्मार्टफोन में wipe data का प्रॉब्लम आ रहा है, जिसमें अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो please enter lock screen password का ऑप्शन मिल रहा है, तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है, कहीं भी स्किप नहीं करना है। आपको हम बताएंगे कि गूगल से फैक्ट्री रीसेट का कोड कैसे मिलेगा और आप उसको डाउनलोड करके उसको आपको देख के आपका स्मार्टफोन को अनलॉक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको एक चीज़ प्रूफ दिखाएंगे, oppo का कोई भी स्मार्टफोन है, पासवर्ड लॉक आप लगा के भूल चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए वीडियो को आप कंप्लीट देखिए। मई 2023 में यहाँ पर आपको लैंग्वेज में सेलेक्ट कीजिए, यहाँ पर देखिए 4 से 5 ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पर wipe data में आपको सेलेक्ट करना है, 3 नंबर में wipe data का ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट करना है। जैसे आप सेलेक्ट करते हैं please enter lock screen password का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पर आपका वर्क नहीं करेगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बिल्कुल ही आपका वर्क नहीं करेगा। कुछ इस तरह का अगर आपका भी मोबाइल में शो कर रहा है, कोई भी oppo का स्मार्टफोन है, जी हाँ दोस्तों कोई भी oppo का स्मार्टफोन है, इस तरह का आपका प्रॉब्लम आ रहा है, आपका यहाँ पर hard reset नहीं हो रहा है या आपका फॉर्मेट डाटा का ऑप्शन नहीं मिल रहा है या वेरिफिकेशन कोड नहीं मिल रहा है, तो वीडियो को आपको होने वाला है कंप्लीट आपको देखना है। और आपका यहाँ पर गूगल से मिल जाएगा, आपको एक कोड देंगे फैक्ट्री रीसेट का, उस कोड को आपको मैसेज कर देना है और आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। सबसे पहले आप बैक आइए और फ़ोन को रिबूट कर दीजिए। पहले फ़ोन को रिबूट कीजिए, होम पेज में आप चले जाना है। होम पेज में जाने के बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, चलिए थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं और हैंडसेट दोबारा से ओपन करके आपको बताते हैं करना क्या है। हैंडसेट दोबारा से ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर आपको एरोप्लेन मोड में आपको आपका जो आंसर है उसको डालना है, क्योंकि पूरे तरह से ये जो वीडियो आपको देख रहे हैं पूरी तरह से ऑफलाइन मेथड में होने वाला है। आपका यहाँ पर सिम नहीं लगा हुआ होना चाहिए आपका हैंडसेट में। अगर आपका सिम लगा हुआ है तो आपको एरोप्लेन मोड में डाल देना है, ठीक है। चलिए आप एरोप्लेन मोड में डाल दीजिए अगर आपका सिम लगा हुआ है। अगर आपके पास सिम नहीं लगा हुआ है फिर भी आपको एरोप्लेन मोड में डाल देना है। अब यहाँ पर एरोप्लेन मोड में डालने के बाद ये पूरी तरह से आपका जो हैंडसेट है ऑफलाइन मेथड हो गया। अब यहाँ पर आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है, कुछ स्टेप करना है। पहले इमरजेंसी कॉल में आइए। इमरजेंसी कॉल में आ जाने के बाद यहाँ पर आपको इंजीनियर मोड को ओपन करना है। Star hash eight double nine hash कीजिए और यहाँ पर इंजीनियर मोड को प्रेस कर लीजिए। इंजीनियर मोड यहाँ पर आपका जैसे ओपन हो जाता है, देखिए यहाँ पर इंजीनियर मोड ओपन हो गया। अब यहाँ पर क्या करना है, मिनिमल टेक्स्ट में आपको सेलेक्ट करना है। मिनिमल टेक्स्ट में का ऑप्शन मिलेगा, आपको सेलेक्ट करना है फोर नंबर या फाइव नंबर में। नीचे में चले जाइए, सबसे लास्ट वाला ऑप्शन में अदर्स का ऑप्शन मिलेगा। दो नंबर में यहाँ पर रेट wipe data का एक एप्लीकेशन मिलेगा। इस एप्लीकेशन को पहले आपको इंस्टॉल करना है, ठीक है। पहले चलिए हम लोग इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं। तो दो नंबर में देखिए यहाँ पर रेट wipe data का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट किए यहाँ पर ओके एंड कैंसिल का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर ओके करके इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर देना है। नीचे में आपका पासवर्ड रॉन्ग का ऑप्शन मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर कोई भी ओप्पो का स्मार्टफोन है, आपका password lock लगा के बोल चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। यहाँ पर आपको फैक्ट्री रीसेट का कोड देंगे, इस कोड को आपको डायल करके आपका password lock को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका नहीं भी होता है फिर भी वीडियो को कंप्लीट देखना है, उसके मदद से आप अपना जो भी हैंडसेट है उसका कोड आप गूगल से निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर अदर्स एगो स्मार्टफोन लेना है, आपको बैक आ जाइए पूरी तरह से। देखिए यहाँ पर password lock लगा हुआ है हम लोग का आंसर में। कोई भी एक दूसरा अदर्स स्मार्टफोन लेना है। अदर्स स्मार्टफोन लेने के बाद यहाँ पर गूगल में जाना है। गूगल में जाने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है oppo hard reset कोड। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर oppo hard reset कोड यहाँ पर आपको लिखना है। और यहाँ पर गूगल में जैसे आप लिखते हैं, थोड़ा सा यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है और देखिए यहाँ पर फैक्ट्री रीसेट का एक आपको कोड देखने को मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर आपको चलिए सामने ला के दिखा रहा है, ये देखिए यहाँ पर फैक्ट्री रीसेट लिखा हुआ है थ्री नंबर में और यहाँ पर एक कोड दिया हुआ है। इस कोड को यहाँ पर आपको डायल करना है और आपको मैसेज करना है। देखिए गूगल में आपको मिल चुका है। लेकिन दोस्तों ये कोड है ये हर हो सकता है दो दिन चार दिन पाँच दिन के बाद चेंज होते रहता है, तो आपको फिर से गूगल में जाकर निकालना है अगर आपका वर्क नहीं करता है तो, ठीक है। अगर आप फिर भी अगर गूगल में भी आपको नहीं मिलता तो इसी वीडियो के नीचे में कमेंट कीजिए आपका वीवो का जो भी ओप्पो का मॉडल है, सॉरी दोस्तों जो भी आपका ओप्पो का मॉडल है, मॉडल नंबर हमको कमेंट करना है और आपको हम बताएंगे न्यू कोड, ठीक है। चलिए आपको यहाँ पर दिखाएं फैक्ट्री रीसेट का कोड। इस कोड को यहाँ पर आपको डायल करना है और डायल करके आपको मैसेज कर देना है।
ये कोड हर दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, छः दिन के बाद हो सकता है चेंज हो जाए, आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं हो तो कुछ नहीं करना है। इसी वीडियो के नीचे में आप कमेंट कर दीजिए, आपका भी जो भी ओप्पो का मॉडल है, ओप्पो का जो भी मॉडल है उसको मॉडल नंबर को हमको बताना है और आपको न्यू कोड हम ज़रूर बताएंगे। अगर ये कोड वर्क कर जाता है तो बहुत अच्छा बात है, ठीक है। इसको ऑल सेलेक्ट करना है आपका इस कोड को, और यहाँ पर आपको मैसेज का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस कोड को ओनली मैसेज कर देना है। चलिए मैसेज करके आपको दिखाते हैं। अब यहाँ पर मैसेज कर दिए, आपको ओप्पो का कोड मिल चुका है, कोई भी ओप्पो का है, ऑल ओप्पो का। सिंपल तरीके से इस कोड को यूज कीजिए, आपका हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। नहीं करता है कोई दिक्कत नहीं है, इसी वीडियो के नीचे में जाके आप कमेंट कर दीजिए, आपका ओप्पो का जो भी मॉडल नंबर बता के न्यू कोड लिख दीजिए, आपको हम जो भी आपका ओप्पो का मॉडल रहेगा उस हिसाब से आपको न्यू कोड हम ज़रूर बताएंगे। अब यहाँ पर इंजीनियर मोड को दोबारा से ओपन कीजिए, सबसे नीचे में जाइए, रीसेट कंप्लीट का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पर सारा डाटा रीड कर चुका है और यहाँ पर हम लोग का पास हो चुका है। अब यहाँ पर आपका जैसे पास हो जाता है, अब यहाँ पर आपको कुछ करना नहीं है। पास होने के बाद आपका स्मार्टफोन पूरी तरह से फॉर्मेट डाटा का ऑप्शन एनेबल हो चुका है। अब यहाँ पर चलिए आपको प्रूफ दिखाएंगे। पहले हम लोग प्रूफ दिखाए थे कि please enter lock screen password का ऑप्शन शो कर रहा था, यहाँ पर हम लोग का फॉर्मेट डाटा का ऑप्शन नहीं मिल रहा था। अब यहाँ पर चलिए ऑफ करते हैं हैंडसेट को और hard reset मोड में लेकर चलते हैं। तो यहाँ देखिए हैंडसेट को पहले ऑफ करेंगे, ऑफ करने के बाद hard reset मोड में लेकर चलेंगे और वहाँ पर आपको दिखाएंगे कि हम लोगों का फॉर्मेट डाटा का ऑप्शन आ रहा है कि नहीं। अब यहाँ पर वॉल्यूम डाउन बटन एंड आपका जो ऑन ऑफ बटन है प्रेस करके रखना है कुछ सेकंड के लिए, और यहाँ पर आपको रिकवरी मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों करना कुछ नहीं है, आपको सिंपल तरीके से गूगल में जाना है, गूगल में जाके लिखना है ओप्पो hard reset कोड, आपका फैक्ट्री रीसेट का कोड आ जाएगा, उस कोड को डायल करके मैसेज करना है, इतना ही करना है। अगर हो सकता है ये कोड वीडियो देख रहे हैं और आपका वर्क ना करें तो कोई दिक्कत नहीं, आप कोई भी दूसरा मोबाइल लीजिए और जाइए गूगल में आपको कोड लिखना है, आ जाएगा। नहीं वर्क करता है, आप नहीं सक रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इसी वीडियो के नीचे में जाके न्यू कोड लिख दीजिए और आपका जो भी ओप्पो ओप्पो का मॉडल है मॉडल नंबर कमेंट कीजिए, आपको हम न्यू कोड ज़रूर बताएंगे। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पर hard reset वाला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर लैंग्वेज का ऑप्शन मिल चुका है, आपको लैंग्वेज में सेलेक्ट करना है, चार से पाँच ऑप्शन मिलेगा, wipe data में थ्री नंबर में सेलेक्ट करना है। wipe data का ऑप्शन मिलेगा थ्री नंबर में, आपको क्या करना है, wipe data में सेलेक्ट करना है। जैसे सेलेक्ट करते हैं देखिए दोस्तों यहाँ पर हम लोग का हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो चुका है। प्लीज़ इंटर वेरिफिकेशन कोड यहाँ पर देखने को मिल चुका है, फोर डिजिट का यहाँ पर वेरिफिकेशन कोड आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर हम लोग का हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए पहले हम लोग का please enter lock screen password का ऑप्शन शो कर रहा था, अब यहाँ पर हम लोग का प्लीज़ इंटर वेरिफिकेशन कोड आ चुका है। इस कोड को फोर डिजिट, यहाँ पर एक फोर डिजिट का कोड मिलेगा, सेलेक्ट किए, दो ऑप्शन मिल जाएगा wipe data and format data का। तो इस फ़ोन को आपको पूरी तरह से फुल फॉर्मेट कर देना है, उसमें आपका जो भी डाटा, डॉक्यूमेंट्स, कॉन्टैक्ट जितना कुछ रहेगा सारा कुछ डिलीट हो जाएगा और आपका फ़ोन पूरी तरह से password lock remove हो जाएगा। लेकिन इस फ़ोन को हम लोग रजिस्टर ये फॉर्मेट नहीं करेंगे दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा डाटा है, पहले हम लोग रखेंगे उसके बाद आपको फुल फॉर्मेट कर देंगे। तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है, आपका फुल फॉर्मेट हो जाएगा।